सुधीर चौधरी ने कहा क्या है? सुधीर चौधरी ने ये कहा है, हम आपको क्लियर कर दें, 31 जनवरी को इनका इन्होंने रिजाइन किया। रिजाइन के बाद दूसरे मुख्यमंत्री के लिए इन्होंने नाम घोषित करा, मतलब रिजाइन बाद में किया, पहले इन्होंने एक चंप को अपने ही एक रिलेटिव सोरेन को मुख्यमंत्री के लिए लेटर दिला दिया, उसके बाद रिजाइन किया। रिजाइन के बाद इनकी अरेस्टिंग हुई। रिजाइन के बाद, अगर रिजाइन के बाद अरेस्टिंग है तो कतई भी ये गैर कानूनी नहीं है, इनकी अरेस्टिंग हुई। उस पर न्यूज़ बनती थी और न्यूज़ देना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि पूरे देश सुनना चाहती थी और ख़ास तौर से सोरेन के भ्रष्टाचार को।
नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं HDV News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। पत्रकार सुधीर चौधरी पर केस किया गया है SC/ST मामले को लेकर के। हेमंत सोरेन के कुछ समर्थकों के द्वारा ये केस दर्ज करवाया गया है। आपको बता दें कि इससे पहले हेमंत सोरेन जो है वो ईडी के ऑफिसर्स पर भी SC/ST के तहत केस दर्ज करवा चुके हैं। ऐसे में सवाल ये उठता है कि जिन अधिकारियों के द्वारा इस पूरे के पूरे जमीन घोटाला मामले को लेकर के हेमंत सोरेन के खिलाफ जांच चल रही है, क्या उन पर इस तरीके से SC/ST के तहत केस दर्ज करवाना या फिर जो पत्रकार इस मामले को कवर कर रहा है उसके खिलाफ केस दर्ज करवाना कितना सही है SC/ST एक्ट को लेकर के। फिलहाल अगर बात हम आज तक के एंकर सुधीर चौधरी की करें तो लगातार उनकी गिरफ्तारी की भी मांग उठ रही है। ऐसे में इन मुद्दों पर चर्चा करेंगे विस्तार से। हमारे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार अजय जी। सर, स्वागत है आपका। देखने को मिल रहा है कि पहले हेमंत सोरेन जो है वो ईडी की टीम पर केस दर्ज करवा देते हैं, ईडी की टीम जमीन घोटाला मामले को लेकर के जांच कर रही है। दूसरी ओर अगर हम बात करें पत्रकार सुधीर चौधरी की, तो उन्होंने भी तो बस लोगों को इन्फॉर्मेशन देने की काम की है कि आखिर इस केस में चीजें क्या चल रही है, क्यों हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी हुई है। लेकिन ऐसे में उनके खिलाफ केस दर्ज करवाना उनके समर्थकों के द्वारा, वो भी SC/ST के खिलाफ, क्या कहेंगे इस पर, कितना सही है ये?
देखिए, ये बिल्कुल गलत है और ये एक योजनाबद्ध तरीके से कहना नहीं चाहिए, एक्ट का दुरुपयोग। जो लोग ओरिजिनल होते हैं उनको नहीं मिल पाता और एक्ट का दुरुपयोग कर रहे हैं योजनाबद्ध तरीके से, और ये पर्दे के पीछे इस पे Congress है। आपको बता रहे सुधीर चौधरी ने कहा क्या है। सुधीर चौधरी ने ये कहा है, हम आपको क्लियर कर दें, 31 जनवरी को इनका इन्होंने रिजाइन किया। रिजाइन के बाद दूसरे मुख्यमंत्री के लिए इन्होंने नाम घोषित करा, मतलब रिजाइन बाद में किया, पहले इन्होंने एक चंप को अपने ही एक रिलेटिव सोरेन को मुख्यमंत्री के लिए लेटर दिला दिया, उसके बाद रिजाइन किया। रिजाइन के बाद इनकी अरेस्टिंग हुई। रिजाइन के बाद, अगर रिजाइन के बाद अरेस्टिंग है तो कतई भी ये गैर कानूनी नहीं है, इनकी अरेस्टिंग हुई। उस पर न्यूज़ बनती थी और न्यूज़ देना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि पूरे देश सुनना चाहती थी और ख़ास तौर से सोरेन के भ्रष्टाचार को, चूँकि सोरेन का संरक्षण इंडी गठबंधन को, इंडी गठबंधन के सामने पोजीशन थी कि उनके एक एक करके सारे लोग जा रहे थे। लालू का जो किला था वो ढह गया था, उनके जो सबसे खास तेजस्वी यादव, चारा घोटाला सजा याफ्ता लालू, उनकी सरकार जा चुकी थी। उधर ये नॉर्थ ईस्ट में गए, बुरी तरह के बीट हो गए थे, तो ये Congress को बुरा लगा। अब उन्होंने न्यूज़ क्या दी, न्यूज़ देना उनका धर्म था और उसी रात को चूंकि ये न्यूज़ थी, लगभग इनकी अरेस्टिंग साढ़े नौ दस बजे हुई है। इनका कार्यक्रम आता है prime time show black black and white, उस पर इन्होंने न्यूज़ दी। न्यूज़ में उन्होंने ये कहा एक व्यंग्यात्मक लहजे में कि जेल में सोरेन की रात आदिवासी की तरह 20-30 साल पीछे जंगल में जाने जैसी होगी। वास्तव में उन्होंने सही कहा कि ये जो जंग रात होगी, जो व्यक्ति बड़े बड़े उसमें रहा हो, अरबों खर्च, जिसका बाप आप समझ लीजिए आज से काफी साल पहले 20 करोड़ रुपया संसद में लेता था, 20 करोड़ रुपया एक बात के लिए, एक दिन का 20 करोड़ रुपया, 20 करोड़ समय बहुत था, आज के वो करीब 400 करोड़ के बराबर है, एक दिन में 20 करोड़ रुपया। अब पकड़ा जाता था इसका बाप शिबू सोरेन उस पे, तो आप समझ लीजिए। दूसरा जो बड़े-बड़े चार्टर्ड प्लेन से चलता हो, तो उन्होंने यही कहा कि उस रात एक मतलब कि जेल में सोरेन की रात आदिवासी की तरह 20-30 साल 40 साल पीछे जंगल में जाने जैसी होगी। बिल्कुल सही, आदिवासी बहुत गरीबियत में रहते हैं, कैसे वो रहते हैं, और उन्हीं का जो ये आका सोरेन ये इतने इतने रुपए मारता है, इसके पास बड़ी बड़ी गाड़ियां चार्टर्ड प्लेन से चलता। और आदिवासी की आप देखिए क्या पूछते, उन्होंने बिल्कुल सही कहा, ये कहने का अधिकार है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ india आर्टिकल 19(1A के तहत, कतई बुरा नहीं कहा। उसके बाद उन्होंने बोला वह आज रात कहाँ बिताएंगे, सही बात, एक दिन ईडी के बताया, फिर दूसरे दिन जेल में बिताया, बिताया इन्होंने। फिर उन्होंने आगे क्या इसके कहा है कि वह बिलासतापूर्ण जीवन शैली का आदि है, आदि नहीं है आदि है। सोरेन जो है ये आदि है बिलासतापुर जीवन का, बिलासतापुर ही जीवन जीता, ये वहाँ के आदिवासियों का नेता है, इसको बिलासतापुर जीवन क्या जीना चाहिए, ये मैं क्वेश्चन कर रहा हूँ। उन्होंने कहा कि आदि है तो बिल्कुल सही कहा, इनको कभी भी गर्मी में भयंकर गर्मी में देखा गया, भयंकर जाड़े में ऐसे नहीं देखा गया, ये हमेशा चार्टर्ड प्लेन से एक से एक बढ़िया होटल, क्या जरूरत थी टॉप के होटल में रुकने के। आपने जो अपना घर delhi पे लिया है वहाँ पे वो कितना गजब का वो है, कितनी बड़ी सुविधाएं, क्या साधारण उस पर नहीं रह सकते? बड़े बड़े नेता, बड़े बड़े मंत्री साधारण उस पर रहें। आप राजनारायण जी को देखिए, एक साधारण उस पर रहें, दीनदयाल उपाध्याय एक साधारण उस पर रहें, तमाम नेता। अरे आप एक बात हटा दीजिए, अटल बिहारी वाजपेयी का भी बहुत साधारण उस पर रहे, उनके रूम में सिर्फ एक, एक तखत पड़ा हुआ था और कुछ कोट और वो थे। अब आप देखिए इसके आगे क्या पोजीशन इनकी, उन्होंने इसके बाद कहा है उन्होंने कि यह एक कठिन रात होगी, प्राइवेट चार्टर्ड प्लेन बड़ी बड़ी गाड़ियों से आज से ये चल रहे हैं। आज अब मतलब इस महीने की पहली तारीख से वैसा ही होगा जैसा 20, 25, 30, 40, 50 साल पहले होता था। उन्होंने सही कहा कि बीस चालीस साल पहले जो जैसे रहते थे वैसे इनको जेल की रात दिखेगी। कोई बुरा नहीं कहा, हकीकत है, जेल की रात ऐसे होती है। फिर उन्होंने इसके आगे कहा सोरेस परिवार को क्या आरक्षण मिलना चाहिए? सही बात है, जो आदमी चार्टर्ड प्लेन से चलता हो, अपने प्राइवेट प्लेन हो, इतने उस पर रहते हैं, ऐसे लोगों को आरक्षण नहीं मिलना चाहिए। ये सोरेन नहीं कह रहे हैं, ये तमाम दलित उसके बड़े बड़े अधिकारी का। और दूसरी बात है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने भी कहा था, वो जिन उद्देश्यों को ले करके आरक्षण के लिए आए थे उसको Congress ने बिगाड़ दिया। अंबेडकर जी के सपनों को इन लोगों ने चकनाचूर किया, Congress के लोगों ने, और उसकी जगह एक पुतले को खड़ा कर दिया, माटी के पुतले को, बाबू जगजीवन राम को, जिनके ऊपर मिराज और जगुआर के कमीशन के आरोप थे, जिनकी लड़की तथाकथित यहाँ पे वो रही, पब्लिक लीडर नहीं थी, मीरा कुमार पब्लिक लीडर नहीं थी, बिहार से चुनाव नहीं जिता पाती थी, दस सांसद नहीं, तीन सांसद नहीं जिता पाती थी। अब आपको बताना है कि उन्होंने जो कहा वो सही कहा कि इसके बाद उन्होंने क्या कहा, जब ये ऐसा कहा उन्होंने तो अब क्या है, उनके खिलाफ मुकदमा दायर कर, मुकदमा कौन दायर कर रहा मैं आपको बता दूं, मुकदमा दायर कर रही वहाँ की आदिवासी सेना, आदिवासियों का संगठन आदिवासी सेना वहाँ पे काफ़ी विवादास्पद है। आदिवासी सेना ने कल भी वहाँ पे शुरुआती उस पर बदतमीजी की है लोगों से, जब देख लें कानून व्यवस्था बिगड़ जाएगी, वहाँ पुलिस उतर आई तब चुप हो गई। आज भी उन्होंने सुबह बदतमीजी की है पूरे झारखंड में आदिवासी सेना, उसमें काफ़ी लोग हैं, उनके रिकॉर्ड आप पता लगा लिए। आदिवासी सेना वहाँ पे अपरोक्ष रूप से शासन कर रही और उस पर काफ़ी क्रिमिनल लोग हैं, उससे मुकदमा दायर किसने कराया मैं आपको बता दूं, इनके दो चार्टर्ड प्लान प्लेन Congress ने वहां भेजे हैं झारखंड में, दो चार्टर्ड प्लेन इनके खड़े हुए हैं, एक में सैंतीस सीटर है, एक में बारह सीटर इनके विधायकों। इसके अलावा तीन चार्टर्ड प्लेन इनके झारखंड में और हैं, गुप्त जगहों पे खड़े हैं इनके। पूरी Congress खर्चा कर रही। Congress का ये है कि हम इनको किसी तरह अपने उसमें ले लें और हम अपनी लड़ाई इनके कंधे पे चलेंगे, इनके कंधे पे। ये Congress की साजिशन के तहत पे इन्होंने कराया, क्यों कराया मैं आपको अभी बता दे रहा हूँ, इसलिए कराया है Congress इनके पीछे आज से नहीं पड़ी, बहुत पहले। इसके पहले दो हज़ार में Congress ने, पूरे Congress ने, Congress के नेताओं ने एक मीटिंग करके अपने सांसद नवीन जिंदल से कह करके समीर अहलूवालिया और सुधीर चौधरी को अरेस्ट करा दिया था एक झूठे उस पे। बाद में पता चला कॉन्स्पिरेसी थी नवी, इनकी Congress की कॉन्स्पिरेसी थी और उसके बाद नवीन जिंदल को लगातार ये सांसद वगैरह सब देते रहे। उसमें नवीन ये बाकायदे छूट गए, बाइज्जत छूटे हैं ये सुधीर चौधरी। इसके बाद क्या हुआ, इनके ऊपर आपराधिक मामला दायर कराया गया। किसने? Congress की जो वो है और कम्युनिस्ट इन सब की मिली हुई ये महुआ मोइत्रा ने 2019 में। और क्या कहा कि आपराधिक केस में फांसीवाद के एक शुरुआती नारा दिया था जो डोनाल्ड ट्रंप मार्टिन लॉन्गमैन से लेख का उसका उल्लेख था। ये उन्होंने चौधरी ने कहा था तो उन्होंने मुकदमा दायर कराया। महुआ मित्रा नहीं, पूरी Congress की साजिश थी। इसके बाद आपको बता रहे हैं कि कंडक्ट इनके ऊपर एक मुकदमा और दायर कराया गया, जो आपराधिक मुकदमा दायर कराया। देखिए, महुआ मित्रा ने आपराधिक कोई अपराध नहीं किया था इन्होंने, ये सिविल सूट होना चाहिए, मगर इन्होंने आपराधिक। इसके बाद 2020 में जिहाद शब्द पे कराया गया, जिहाद शब्द यूज़ करते हैं मुस्लिम आतंकवादी यूज़ करते हैं, उस पर कराया गया, उस पर भी इनके इनको इनको बाकायदे छूट मिली। ये सब ये टोटल Congress ने कराया। इस पे होना क्या चाहिए मैं आपको बता रहा हूँ, ये Congress की सियासत है। इन्होंने किशोर कुमार के गाने बंद करा दिए थे, जाने कितने पत्रकारों को इसी तरह ये सुधीर चौधरी के पीछे पड़े। अभी कर्नाटक सरकार ने ही किया था 12 सितंबर को जानबूझ के दुर्भावनापूर्ण में 505 एक सौ तिरपन ए का मुकदमा आईपीसी का दायर। चूंकि सुधीर चौधरी साफ बोलता है, इनको तकलीफ होती है। और सोनिया राहुल ने खड़गे से कहा कि तुम करो दायर, तो खड़गे जी ने मना कर दिया, मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मेरी उम्र अब ज़्यादा नहीं है। तो फिर अपने लड़के से इन्होंने प्रियांक खड़गे से कह करके दायर किया। सुधीर चौधरी के पीछे Congress हुकूमत पड़ी है, चूँकि अगला सही रिपोर्टिंग करता। होना क्या चाहिए सुन लीजिए, होना चाहिए कि इसमें SC/ST का मुकदमा नहीं, स्टैंडर्ड अथॉरिटी उसमें N N B D S M को भेजना चाहिए, news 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 broadcasting and digital standards authority को, कॉन्स्टिट्यूशनल कंडक्ट ग्रुप को भेजना चाहिए, वो निर्णय ले। एक बार सुधीर चौधरी ने एक कोई शब्द का यूज उनसे गलत हो गया था, उन्होंने तुरंत ही जी न्यूज़ को दोषी ठहराया था। और ये मुकदमा वास्तव में इनको अपनी शिकायत ले जानी चाहिए प्रेस काउंसिल ऑफ india तथा एन बी डी एस ए में। और ये जो उपयोग हो रहा है एस टी एक्ट का, गलत हो रहा है। हिंदुस्तान भर के पत्रकारों को एक हो जाना चाहिए, खास तौर से शर्म से उसको झुक जाना चाहिए जो बिहार का एक वो अपने बलात्कारी भाई को मंत्री बनाने के लिए लगा था, लालू से और नीतीश से रवीश कुमार को। इसमें खास तौर से अब बोलना चाहिए, चूंकि एक पत्रकार के साथ गलत हो रहा है, वो वास्तव में निष्पक्ष न्यूज़ देता है।
फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के अजय पत्रकार जी ने अपनी राय रखी है और आपकी भी राय इस खबर पर जो भी हो हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।